अब देखो यार आज हम बहुत सारे चीज़ों के बारे में बात करेंगे SBS Volume Series के अलावा सबसे पहले तो एक announcement मैं करना चाहता हूँ मेरे 4K subscribers होने के बाद मैं Facecam वीडियोस बनाने वाला हूँ अब comment में जान देने मतलग जाना भाई Facecam मत करो वगेरा वगेरा पहली बात तो यह सुलो मुझे कोई चुल नहीं मचा है Facecam करके अपने ही चेहरे का मजाक उड़वाने का बट रीजन है समझो मेरा यह जो चैनल है जो अच्छा खासा चल रहा है कब यह तोई के नजर में आ जाए कब इसको तोई अनिमेशन का ग्रहन लग जाए और आके सीधे मार दे डेढ़ 200 स्ट्राइक और उसके बाद मेरा चैनल भी बंद हो जाए और मैं यह चीज नहीं चाहता हूँ वैसे मैं उन सारी चीजों का तो ध्यान रखता हूँ पर फिर भी यार मैं 100% स्योर नहीं हो पाता हूँ अगर मेरा चैनल गया मैं क्या करूँगा क्योंकि मेरा रिस्तेदार तो ओड़ा लगता नहीं है कि वो बोलेगा कि नई RVS तू बना मैं सपोर्ट कर रहा हूँ कोई स्ट्राइक नहीं मारेगा तो इस वज़े से मैं अपने सारे ओडियंस को एक चीज बता देना चाहता हूँ मैं धीरे धीरे जो फेस्ट कैम पे सिफ्ट हो रहा हूँ तो थोड़ी यार आदत बना लो थोड़ा चेहरे को जहलने की आदत डाल लो अगर तुम मुझे फ्यूचर में ऐसे वीडियोस बनाते देखना चाहते हो तो अब हाँ कमेंट बॉक्स में मैं ये चीज रोना दोना नई सुनना चाहता कि भाई बाकियों का नहीं उड़ता है ये नहीं होता वो नहीं होता वगेरा वगेरा विकॉज ये सब चीज चूती आप आए और अगर तुमको फेस्ट कैम नहीं पसंद तुम सीधे अंसब्सक्राइब करके चलके जा सकते हो मुझे कोई हरानी नहीं होगा और इसको सपोर्ट करना है भाई तुमको बहुत सारी चीज़े मिलने वाली है अभी जो मैं अनॉस्मेंट करूंगा और हाँ लाश में हमनों SBS वालियूम के बारे में भी जानेंगे अब जो लोग मुझे सपोर्ट करने वाले हैं उन्हें मैं एक खुसकबरी देना चाहता हूँ तुम सबका हमेशा से मेरे चैनल पे यार सिखायत रहता था कि मैं Anime Watchers के हिसाब से वीडियोस नहीं बनाता और Anime Watchers के हिसाब से भी आएंगी बट जो One Piece के जो एपसोर्ड रिव्यू होने वाले वो आएगा लूसी संपाई के चैनल पे जहां पर मैं One Piece के एपसोर्ड का रिव्यू करूंगा साथ ही साथ उसमें मैं Theories भी बताऊंगा वो भी Manga Spoilers के बिना मैं ट्राइ करूंगा वो इससे बनाने की अगर बन जाती है तो बहुत अच्छी बात है और बहुत सारे New Information भी तुमको मिलेंगी प्लस जो उस चैनल का मेन ओनर है जिसने उसे स्टार्ट किया है उसके भी तुमको वीडियो जरूर देखने को मिलेंगे और अगर वो चैनल भी चल पड़ा जिस तर से ये चैनल चल रहा तो तुम भी जानते One Piece कमणिटी में आतंक मच जाएगा प्लस आज जो One Piece के अपसोड 2011 आया है ना मैंने उसका रिब्यू भी उस चैनल पर डाल दिया तो यार देरी किस बात की इस बीडियो को देखो और उसके बाद जाओ जाकर के उस चैनल को भी विजिट करो मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिया है उ उसका पार्ट टू आने वाला मैं उस पे जोए काम करने वाला हूँ तो उसके लिए एक्साइटेड रहो और इंजोई करो अब हम आते हैं हमारे इस आज के वीडियो के टॉपिक पे जहां पर हम बात करेंगे एचिरो ओडा के SBS वॉल्यूम सीरीज के बारे में आखिर ये SBS क इस चिडिया का नाम है क्योंकि बहुत सारे लोगों को नई मालूम होता है हर बार जब भी वनपीस का कोई वाल्यूम रिलीज होता है तो एचिरो ओडा एक Q&A रखते हैं जहां इनके फैंस इन्हें क्वेस्चन्स पूछते हैं और ओडा इनका जबाब देते हैं और जब भ होता है भाई ओडा ना भ्यानक भ्यानक चीज़े रिवील करके जाता है जिससे वनपीस फैंस का दिमाग चक्राने लगता है और वो ऐसी ऐसी चीज़े रिवील करके जाता है ना भाई तुमको भी मजा आएगा तो अगर हम इसे सीधे और सरल भाता में एचिरो ओडा का Q&A कहें तो भी गलत नहीं होगा अब SBS का full form होता है इंगलिस में बोले तो I am taking questions ये चीज़ जानने का बाद बहुत सारे One Piece फैंस के दिमाग में आया होगा भाई मैं भी Oda से सवाल पूछूंगा पर कैसे पूछना है बताता हूँ मैं हूँ ना बता रहा हूँ अब मान लो अगर तुमको खुझ लिए Oda के पास जाकर के सवाल पूछने की तो ज्यादा कुछ नहीं करना One Piece का जो ऑफिस्यल यूट्यूप चैनल है उसको सब्सक्राइब करके रखो प्लस जब भी One Piece का न्यू वॉल्यूम रिलीज होता है उसी से अराउंड एक हपते पहले ही उस चैनल पर यह अनाउंस कर दिया जाता है कि Oda SBS करने वाले हैं और SBS से रिलेटेड हमें जानकारिया दी जाती है कि हम कहां पर जाके सवाल पूछ सकते हैं तो उस चैनल को जो विजिट करके जरूर रखना और उसके वीडियोस देखते रहो जिससे जब भी नया कोई वाल्यूम वगरा आएगा उससे पहले तुमको मालूम पढ़ जाएगा और तुम लोग जाके यार सवाल पूछ सकते हो वैसे चांसे ना के बराबर हैं बट तुम लोग जाकर के अपना किसमत आजमा सकते हो तो जाओ और अपनी किसमत आजमा हो क्या पता अंधेरे में तीर लग जाए और Oda तुम्हारा question ले ले, अब हाँ वहाँ पर मत पूछ देना भाई, कि लूफी वसे जोरों में कौन strong है, वरना ओडा न वनपीस लिखना छोड़ करके आत्मा हत्या कर लेगा, सायद तुम्हें मालूम पढ़ गया होगा कि आखिरी SBS सीरीज क्या होता है, अब इसके न 101 volumes हैं, मतल skill है, बट मैं try करूंगा इनको खोजने की, और अगर तुम सब SBS के volume सीरीज के मेरे videos देखना चाहते हो, तो please subscribe this channel, तो यार मिलेंगे नेक्ट वीडियो में, फिलाल के लिए, बाई!